So hello everyone, this is Sahil again back with a new video. तो आज की वीडियो में मैं anti dandruff shampoo का रिव्यू करने वाला हूं, जो कि Candidox shampoo है, आप देख सकते हो ग्लेनमार्क कंपनी का है। सो, इसी का कंप्लीट रिव्यू करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और पास में दिया बेल आइकन भी प्रेस कर दो। चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो आप देख सकते हो यह है Candidox shampoo ग्लेनमार्क कंपनी का। तो इसमें आ जाते हैं किक्लोपिरोक्स और जिंक पायरिथियोन। तो आप देख सकते हो जेड पी टी ओ कहते हैं जिंक पायरिथियोन को और किक्लोपिरोक्स। तो ये दोनों क्या काम करते हैं वो अभी मैं आपको बता दूंगा। ग्लेनमार्क कंपनी आप देख सकते हो, तो ये काफ़ी अच्छी कंपनी है। अगर आपके डॉक्टर ने या मेडिकल वाले ने सजेस्ट किया हो सकता है आपको ये Shampoo, तो ये काफ़ी अच्छा है अगर आपके dandruff हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका साइड में एम आर पी भी मेंशन है। तो यहाँ पे मेंशन है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो ये मुझे टू नाइन्टी का पड़ा था। अगर आप इसको ऑनलाइन परचेज करते हो तो I think two sixty seven इतने के आसपास ये आपको मिल जाएगा। तो मैं ये मेडिकल से लाया था तो मुझे टू नाइन्टी का पड़ा, टू नाइन्टी नाइन इसका एम आर पी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो साइड में मैं पिक दे दूंगा, यहाँ पे अच्छे से शो नहीं हो रहा। तो अभी मैं इसको अंदर से भी आपको दिखाता हूँ ये किस तरह से है, और इसको मैं यूज़ करके भी दिखाने वाला हूँ अभी आपको। तो ये देख सकते हो इस वे से अंदर से। तो इसका कलर थोड़ा सा ग्रीनिश ऐसे इस टाइप का ही है, ब्लू टाइप का, ग्रीन टाइप का। जैसे सिप्ला का एटेक्स Shampoo था उसका भी मैंने रिव्यू किया था। तो दोनों सेम है, बस कंपनी का फ़र्क है। वो सिप्ला का था और ये ग्लेनमार्क कंपनी का है। तब इसमें दो केमिकल्स आ जाते हैं, फर्स्ट है किक्लोपिरोक्स और जिंक पायरिथियोन। तो कुछ होते हैं कीटोकोनाजोल आता है किसी में और जिंक पायरिथियोन आता है। तो ये दो केमिकल कॉम्बिनेशन में देते हैं जिससे आपका dandruff चला जाए और इन्फेक्शन भी चला जाए। अब किक्लोपिरोक्स का क्या काम है, जो भी आपके फंगस वगैरह हो रही है, कोई रेडनेस वगैरह हो रही है, उसको ये किल करेगा, बैक्टीरिया को किल करेगा जो भी आपके स्कैल्प में हो रहा है। और थर्ड सेकंड है जिंक पायरिथियोन। तो जिंक पायरिथियोन क्या काम करेगा, जो भी आपके सिबोरिक डर्माटाइटिस है, जैसे कि dandruff वगैरह, आपके वाइट वाइट फ्लेक्स वगैरह है, उनको ये रिमूव करेगा, उनसे लड़ने में ये हेल्प करेगा, जिससे आपका जो भी dandruff है वो चला जाएगा। तो dandruff जाने में टाइम भी लग सकता है, I think six month भी लग सकते हैं। को किक्लोपिरोक्स का वर्क है सिक्स मंथ तक अगर आप इसको यूज़ करते हो तो काफ़ी मतलब ज़्यादा dandruff है वो चला जाता है। बाकी आपके dandruff पे डिपेंड करता है कितना ज़्यादा dandruff है। वैसे अगर इस Shampoo को देखें तो इस पर मेंशन है कि अगर आप इसको यूज़ करते हो, मतलब one we one month regular use कर लेते हो इसको, जैसे इस पर मेंशन है, तो आपका dandruff चला जाएगा। बट ऐसा नहीं होता। मैंने भी जब इसको मतलब काफ़ी सारे Shampoo यूज़ किया मैंने, ऐसा नहीं होता कि आपने एक Shampoo यूज़ किया मतलब वन मंथ यूज़ किया तो आपका dandruff चला जाएगा। हाँ, हो सकता है अगर आपके थोड़ा बहुत dandruff है वो चला जाए, बट काफ़ी ज़्यादा dandruff है तो आपको रेगुलर यूज़ करना पड़ता है, dandruff अगेन भी आ सकता है। dandruff आने का कारण हो सकता है आपके घर में किसी को dandruff हो तब भी आ सकता है आपके dandruff. तो dandruff बढ़ भी सकता है, आपकी बियर्ड पे भी आ सकता है। तो dandruff को ज़रूर आपको कंट्रोल करना चाहिए। तो आपको अगर डॉक्टर ने ये Shampoo यूज़ करने को बोला है तो आगे मैंने वीडियो में बताया इसको कैसे यूज़ करना है, तो वो आप देख लो।
तो सबसे पहले यूज़ करने से पहले तो आपको इसको पढ़ लेना जो भी यहाँ पे मेंशन है। तो इस पे मेंशन है कि पहले आपको इसको अपनी स्कैल्प पे लगा लेना है, वन मिनट मसाज करनी है। उसके बाद आपको इसको वॉश कर लेना है नॉर्मल वार्म वाटर से, हल्का सा वार्म वाटर हो, लुक वार्म वाटर, उससे आपको इसको वॉश कर लेना है। Then फिर इसको अगेन अप्लाई करना है। तो उसके बाद आपको इसको थ्री मिनट्स के लिए अपनी स्कैल्प पे छोड़ना है। तो मैं सेम ऐसे ही यूज़ करता हूँ जैसे इस पर मेंशन होता है। जो भी Shampoo आप यूज़ करते हो उस पर मेंशन हुआ होता है कैसे इसको यूज़ करना है, तो वैसे ही मैं यूज़ करता हूँ। तो फर्स्ट टाइम अगर आप इसको लगाओगे तो मतलब फर्स्ट टाइम जो वन मिनट की मसाज करोगे तो तब ज़्यादा फोम नहीं बनेगी, कोज पहले वो जो भी डर्ट वगैरह उसको क्लीन करता है अच्छे से, ऑयलीनेस जो भी है स्कैल्प में उसको क्लीन करता है। फिर अगेन आप अप्लाई करोगे तो उसके बाद वो जो भी मतलब फोम वगैरह काफ़ी अच्छी फोम बनती है, जिससे आपको थ्री मिनट्स रखना है, उसके बाद उसको वॉश कर देना है। तभी आप देख लो कैसे मैंने इसको लगाया और वॉश किया है।
तो सबसे पहले आपको अपनी स्कैल्प को गीला कर लेना है। तो उसके बाद Shampoo यूज़ करने से पहले उसको अच्छे से शेक कर लेना है, कोज जो भी केमिकल्स वगैरह उसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप अपने हेयर के हिसाब से क्वांटिटी ले सकते हो, मैंने इतनी ली है कोज मेरे हेयर काफ़ी शॉर्ट है, आपको दिख रहा है। तो अच्छे से हैंड पे रब करके आपको फिर मसाज करनी है अपनी स्कैल्प में, देख सकते हो इस तरह से। तो अभी फर्स्ट टाइम थोड़ी फोम कम बनेगी, मैंने आपको बताया था, कोज जो भी डर्ट ऑयली वगैरह होती है आपकी स्कैल्प, तो उस गंदगी को पहले ये निकालेगा, तो इसलिए इसको सेकंड टाइम अगेन यूज़ करना है अपनों को। तो वन मिनट मसाज के बाद आपको इसको वॉश कर लेना है लुक वार्म वाटर से, हल्का सा गर्म पानी। तो अगेन अप्लाई करना है अब इसको। तो देख सकते हो मैंने उतनी क्वांटिटी ली है, तो अब भी का अब देखना आप काफ़ी ज़्यादा फोम बनेगी इसकी। तो देख सकते हो आप मेरी स्कैल्प पे काफ़ी फोम बन रही है। तो सॉरी मुझे बाहर ही करके दिखाना होता है ये सब, तो मैं ऐसे नहीं है कि वीडियो ओनली बता दी आपको, तो मैं वॉश करके भी दिखाता हूँ जो भी चीज़ मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। तो सेकंड टाइम यूज़ करने के बाद थ्री मिनट्स आपको अपनी स्कैल्प पे रखना है। तो अगेन मैंने वॉश कर लिया, आप देख सकते हो। तो अब इसको आपको हल्के से हाथों से ड्राई कर लेना है, टैप टैप करके टॉवल से। तो आप देख सकते हो मैंने बिल्कुल अच्छे से ड्राई कर लिया, आप मेरी स्कैल्प भी देख सकते हो अभी।
तो हो सकता है अगर आप मिनोक्सिडिल यूज़ कर रहे हो उसके कारण डॉक्टर ने सजेस्ट किया हो आपको Shampoo anti dandruff, तो भी आप ये यूज़ कर सकते हो। तो आप अल्टरनेट डेज में यूज़ कर सकते हो अगर आपके लॉन्ग हेयर्स हैं, और डेली भी अप्लाई कर सकते हो अगर आपके शॉर्ट हेयर हैं, मतलब मेरे जैसे हेयर हैं, मैंने कट करवा रखे हैं, आपको पता ही होगा अगर आप मेरी रेगुलर वीडियोस देखते हो।
तो आपके शॉर्ट हेयर है तो आप इसको डेली भी अप्लाई कर सकते हो, कोई डेली अप्लाई करने से कोई ऐसा नहीं है कि आपके हेयर फॉल होने लग जाएगा, कुछ भी नहीं है। अगर आपके dandruff है उसके कारण आपका हेयर फॉल स्टार्ट हो सकता है। तो बस यही थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना। तो ये मेरी इंस्टा आईडी, अगर कोई भी क्वारीज हो किसी भी वीडियो से रिलेटेड तो आप मुझे यहाँ पे पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।